भगवान बुद्ध को संग्रह वृत्ति नापसंद थी। भगवान बुद्ध एक बार कुरु जनपद के कसमादम नामक नगर में ठहरे हुए थे। आनंद स्थविर जहाँ भगवान बुद्ध थे, वहाँ पहुँचे और अभिवादन कर एक ओर बैठ गए। इस प्रकार बैठे हुए आनंद स्थविर ने कहा, तथागत द्वारा उपदिष्ट प्रतीत्य समुत्पाद का नियम अद्भुत है, यह अत्यंत गंभीर है, किंतु मुझे यह स्पष्ट दिखाई देता है। आनंद ऐसा मत कहो, आनंद ऐसा मत कहो, यह प्रतीत्य समुत्पाद का नियम बहुत गंभीर है। इसी प्रतीत्य समुत्पाद के नियम को ही न समझ सकने के कारण, इसी प्रतीत्य समुत्पाद के नियम के भीतर ही प्रवेश न कर सकने के कारण यह संसार उलझन में पड़ गया है। यह दुख का अंत नहीं कर सकता है। मैंने कहा है कि तृष्णा होने से उपादान होता है। जहाँ किसी के मन में किसी भी चीज़ के लिए कोई तृष्णा न हो तो क्या किसी प्रकार का भी उपादान होगा? भगवान नहीं होगा। तृष्णा होने से ही आदमी लाभ के पीछे जाता है। लाभ के पीछे भागने से काम और राग उत्पन्न होते हैं। काम और राग होने से वस्तुओं के लिए आग्रह हो जाता है। आग्रह होने से अधिकार मलकियत हो जाता है। मलकियत होने से लोभ तथा और भी अधिक संपत्ति का स्वामित्व पैदा होता है। मलकियत होने से संपत्ति की देखभाल करनी होती है। संपत्ति की देखभाल में से ही बहुत से अकुशल धर्म पैदा हो जाते हैं, जैसे मुक्के तथा जख्म, झगड़े, कलह, बदनामी और झूठ। आनंद, यह प्रतीत्य समुत्पाद का नियम है। आनंद, यदि तृष्णा न हो तो क्या लाभ के पीछे भागना होगा? यदि लाभ के पीछे भागना न हो तो कामना क्या उत्पन्न होगी? यदि कामना न हो तो क्या आग्रह होगा? यदि संपत्ति के लिए आग्रह न हो तो क्या व्यक्तिगत संपत्ति के लिए प्रेम होगा? यदि संपत्ति ही न हो तो क्या अधिक संपत्ति के लिए लोभ होगा? भगवान नहीं होगा। यदि निजी संपत्ति के लिए आसक्ति न हो तो क्या संसार में शांति नहीं होगी? भगवान होगी। तब भगवान ने कहा, मैं पृथ्वी को पृथ्वी मानता हूँ, लेकिन मेरे मन में इसके लिए तृष्णा नहीं है। इसलिए मैं कहता हूँ कि तमाम तृष्णाओं का मूलोच्छेद कर देने से, उसके पीछे न भागने से, बल्कि उनका नाश कर देने से, उनका त्याग कर देने से, उनका परित्याग कर देने से ही मैंने बुद्धत्व लाभ किया है। भिक्षुओं, भौतिक वस्तुओं के नहीं, किंतु मेरे धर्म के उत्तराधिकारी बनो, क्योंकि तृष्णा से ही आसक्ति पैदा होती है और आसक्ति से मानसिक दासता। इन शब्दों में भगवान बुद्ध ने आनंद स्थविर तथा अन्य भिक्षुओं को संग्रह करने की प्रवृत्ति के दुष्परिणाम समझाए। नमो बुद्धाय।